हेलो, Rajasthani Rekha ki rasoi में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके साथ फिर से एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन भी दबा देना ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं।
आज हम halwai style rabri बनाएंगे। इसके लिए मैंने कढ़ाई को गर्म होने के लिए रख दिया और इसमें दूध डालेंगे। मैं ढाई लीटर दूध से ये rabri बना रही हूँ। आपको जितनी क्वांटिटी में ये rabri बनानी है आप उस हिसाब से दूध ले लीजिए। ये मैंने फुल क्रीम दूध लिया है। ढाई लीटर दूध से हमारी लगभग 700 से 800 ग्राम rabri बनके तैयार हो जाएगी। सबसे पहले हमें दूध में बॉईल आने देना है और ये देखिए दूध उबल चुका है। अब इसके ऊपर जो मलाई आ रही है उसे हमें अंदर दूध में डालना रहता है। बार बार इसको नहीं चलाना है, बस एक बार चला लेंगे, छोड़ देंगे। उसके बाद जब इसके ऊपर फिर से मलाई आ जाएगी तो मलाई को निकाल के दूध में ऐड कर देंगे। इसी तरह हमें दूध को गाढ़ा होने तक पकाना है। ये देखिए फिर से मलाई आ गई, इसको हम फिर से दूध के अंदर ट्रांसफ़र कर लेते हैं। और किनारों की तरफ हमें लगातार चलाते रहना है ताकि किनारों पे rabri जमे नहीं। अगर आप कोई दूसरा काम कर रहे हैं तो गैस की फ्लेम लो कर दीजिए और लो फ्लेम पे दूध को पकने दीजिए। जैसे ही मलाई ऊपर आ जाएगी उसको दूध में ट्रांसफ़र कर लेना और फिर से पकने देना। इसकी यही प्रोसेस है कि इसके ऊपर जो भी मलाई आएगी उसे हमें दूध के अंदर ऐड करना है। इसी तरह दूध को गाढ़ा कर लेना। और ये देखिए दूध हमारा काफ़ी गाढ़ा हो गया है। जब हमारा एक लीटर दूध बच जाएगा तब हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। अगर दूध ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा और उसके बाद हम इसमें चीनी ऐड करेंगे तो मलाई अलग हो जाएगी और चीनी का जो दूध रहेगा वो बिल्कुल पतला हो जाएगा, तो उससे हमारी rabri अच्छी नहीं बनेगी। इसलिए दूध को हमें पूरी तरह से गाढ़ा नहीं करना। जब थोड़ा सा दूध बचे, लगभग एक लीटर दूध बचेगा, तब हम इसमें चीनी ऐड कर देंगे। और ये देखिए लगभग एक लीटर दूध बचा है, इसको एक बार चला लेंगे और किनारों के ऊपर जो भी मलाई है उसे हम दूध के अंदर डाल देंगे। अच्छे से एक बार चला लेंगे और ये देखिए दूध में लच्छे बनना शुरू हो गए हैं। इसी तरह हमें lachedar rabdi चाहिए। अब हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। rabri ज़्यादा मीठी नहीं होती तो मैं इसमें पाँच चम्मच चीनी ऐड कर रही हूँ। आपको जितना मीठा पसंद है आप उस हिसाब से चीनी ऐड कर लीजिए। और अब हम चीनी को मिक्स कर लेंगे और घुलने के बाद दो से तीन मिनट के लिए इसे और पकाएंगे ताकि चीनी ने जो भी पानी छोड़ा है वो अच्छे से गाढ़ा हो जाए। किनारों के ऊपर से जो मलाई है उसे हमें हटाते हुए दूध के अंदर ट्रांसफ़र करना है।
और ये देखिए हमारी rabdi काफ़ी गाढ़ी हो गई है। थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। हमें इसे ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है, ये ठंडी होने के बाद और भी गाढ़ी होगी। तो चीनी को डालने के बाद तीन से चार मिनट के लिए पकाना है और उसके बाद हमें गैस को बंद कर देना है। ये मैंने थोड़ा सा दूध में केसर डाल के रखी है, ये इसमें डाल रही हूँ। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो आप डाल दीजिए, अगर नहीं है या आपको केसर का फ्लेवर पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। इससे हमारी rabdi का थोड़ा कलर चेंज हो जाएगा और फ्लेवर आ जाएगा केसर का। ये देखिए केसर वाला दूध हमने अच्छे से मिक्स कर दिया। अब हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और इसे गाढ़ा होने देते हैं। जैसे ये ठंडी हो जाएगी, ये देखिए बिल्कुल हमारी rabdi तैयार है। अगर आपको गरम गरम rabdi पसंद है तो आप इसी टाइम पे इसको खा सकते हैं, और अगर आपको ये rabdi ठंडी करके खाना पसंद है तो हम इसे दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। ये मैंने मिट्टी के कुछ बर्तन लिए हैं, इसमें मैं ट्रांसफ़र कर लूँगी और ऊपर से कटे हुए पिस्ता डाल दूँगी। और जो हमने केसर भिगो के रखी थी उसके एक दो धागे इसके ऊपर डाल देंगे, इससे ये दिखने में अच्छी लगेगी। ढाई लीटर दूध से हमारी 800 ग्राम rabdi बनके तैयार हो गई है। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आई होगी। आप कमेंट करके बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। बेल आइकन भी दबा देना ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ।